नमस्ते छात्रों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके YouTube channel IndiaOldDays में। तो इस वीडियो में हम नवपाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे। देखिए छात्रों, नवपाषाण काल को पढ़ने से पहले मैं आपको इसके बाद इस जो प्राचीन भारतीय इतिहास है इसके काल विभाजन के बारे में थोड़ा सा बताऊंगी। तो जो प्राचीन भारतीय इतिहास का काल विभाजन है इसको हम तीन भागों में बांटते हैं। वो कौन-कौन से हैं? प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ठीक है ना। तो जो प्राग ऐतिहासिक काल है उसको पाषाण काल भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि इस समय कोई भी धातु का की खोज नहीं हो पाई थी। पत्थरों से ही लोग बाग अपने हथियार बनाते थे और हम कह सकते हैं कि पत्थरों पे ही लोगों का जीवन निर्भर था। वो पत्थरों से शिकार करते थे, पत्थरों से ही वो जो भी काम मतलब उस, उनको करना होता था वो पत्थरों के औजारों से ही करते थे। इसलिए जो आपका प्राग ऐतिहासिक काल है इसको पाषाण काल भी कहा गया है। और ये जो प्राग ऐतिहासिक काल है इसको अध्ययन की दृष्टि से भाई जैसे हम अच्छे से समझ पाएँ और है इस दृष्टि से हम इसको तीन भागों में फिर से डिवाइड करते हैं। और वो तीन भाग कौन से हैं प्राग ऐतिहासिक काल या पाषाण काल के? वो है पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो हमने पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल के बारे में पहले पढ़ लिया है। वहाँ पे आप अच्छे से डिटेल से इसको समझिएगा, देखिएगा। एग्जाम की दृष्टि से भी ये पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अब इस वीडियो में हम नवपाषाण काल के बारे में जानते हैं। देखिएगा, नवपाषाण काल, नवपाषाण काल है इसको इंग्लिश में नियोलिथिक एज के नाम से भी जाना जाता है। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं नी, नियोलिथिक एज किसे कहते हैं, वो है नवपाषाण काल। और नवपाषाण काल है इसका समय है सात हजार ईसा पूर्व से तीन हजार ईसा पूर्व तक, ठीक है। तो मध्य पाषाण काल के बाद नवपाषाण युग में मनुष्य के जीवन में बहुत अधिक परिवर्तन आया। तो हमने आपको पहले बताया कि भाई जो पूरा पाषाण काल है उसमें मनुष्य वह ओनली पत्थरों से, और वो भी जैसे जैसे पत्थर थे उनको उसने किसी प्रकार से मतलब अच्छे से बनाने की कोशिश नहीं करी, हथियार पत्थरों के हथियारों में कोई सुधार नहीं करा, जैसा पत्थर था उसी को वह यूज लेता था। और वो क्या करता था, ओनली शिकार करता था। शिकार में वो कच्चा मांस खाता था स्टार्टिंग में। उसके बाद धीरे धीरे पूरा पाषाण काल में क्या है कि आग का आविष्कार होता है, मनुष्य वो मांस को पका के खाना खाना स्टार्ट करता है। और उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल। तो मध्य पाषाण काल में जो महत्वपूर्ण परिवर्तन आया था वह आया था मनुष्य अब पशुपालन और कृषि करने लगा था। उसके बाद धीरे धीरे मनुष्य ने और मनुष्य का जो दिमाग विकसित हुआ तो उसने और नए नए आविष्कार प्रारंभ किए और वो टाइम आता आपका नवपाषाण काल। तो हमें प्राचीन काल के बारे में जो भी साक्ष्य मिले हैं, अर्थात जो प्राग ऐतिहासिक काल है, पाषाण काल है, उसमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिला है। सारे के सारे साक्ष्य हैं वो हमें पुरातात्विक साक्ष्य ही मिले हैं, जिनके आधार पर हम प्राचीन भारतीय इतिहास अर्थात प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं और वो ही प्राग ऐतिहासिक काल का एक पार्ट है नवपाषाण काल। अब देखिएगा मध्य पाषाण काल के बाद नवपाषाण काल में लोगों ने क्या-क्या उन्नति करी, क्या-क्या उनके जीवन में परिवर्तन आए, उन्हीं सब के बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे। तो मध्य पाषाण काल के बाद नवपाषाण युग में मनुष्य के जीवन में बहुत अधिक परिवर्तन आया। इस युग में वह भोजन का उत्पादन करने वाला हो गया, अर्थात उसे कृषि पद्धति का अच्छा ज्ञान हो गया। तो कृषि करना तो वो मध्य पाषाण काल में सीख गया था। अब क्या है कि उसको कृषि की पद्धति का भी ज्ञान हो गया था, अलग-अलग तरीके से वह अब कृषि करना जान गया था। तो हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि जो प्राग ऐतिहासिक या फिर जो पाषाण युग है उसका तीसरा और अंतिम भाग है नवपाषाण काल, ठीक है ना। तो नवपाषाण युग में मनुष्य का मस्तिष्क अधिक विकसित हो चुका था। उसने अपने बौद्धिक विकास, अनुभव, परंपरा और स्मृति का लाभ उठाकर अपने पूर्व काल के औजारों व हथियारों को काफी सुधार लिया था। पूरा पाषाण काल में वो क्या करता है, जैसे पत्थर थे उन्हीं से काम लेता है। उसके बाद मध्य पाषाण काल में वह पत्थरों को अब उनमें निखार लाना उसने प्रारंभ करा था, उनके अलग-अलग तरीके के औजार बनाना उसने स्टार्ट करा था। उसके बाद अब क्या है कि वह और भी उनमें सुधार करने की कोशिश कर रहा था। दक्षिण भारत और पूर्व भारत में अनेक स्थलों पर इस संस्कृति के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। दक्षिण भारत में गोदावरी नदी के दक्षिण में सबसे ज़्यादा ये साक्ष्य मिले हैं। इस युग में भारतीय मानव ने ग्रेनाइट की पहाड़ियों अथवा नदी तट के समीप बस्तियां स्थापित की थी। तो एक इसमें ये सुधार ये भी आया था, मनुष्य वह अब बस्तियों में रहना प्रारंभ करा था। उसमें उसने पहले वो क्या करता था कि पत्थरों के जो शैलाश्रय थे, गुफाएं थी, उनमें रहता था। अब क्या मनुष्य वह बस्तियां बनाना स्टार्ट उसने करा था, झोंपड़ियां वगैरह वो अब बनाना स्टार्ट उसने कर दिया था। पूर्वी भारत में गंगा, सोन, गंडक और घाघरा नदियों के डेल्टाओं में भी मानव रहता था। नवपाषाण काल विश्व के लिए तो 9000 ईसा पूर्व से, ठीक है ना, और भारत के लिए 7000 ईसा पूर्व से प्रारंभ होकर 3000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। इस काल में कृषि कार्य का प्रारंभ, पशुपालन, पत्थरों को घिसकर औजार और हथियार बनाना आदि इस काल की क्या है विशेषताएं हैं।
पत्थर की कुल्हाड़ियों का प्रयोग किया जाता था। इस काल में मिट्टी के बने बर्तन, जिनको मृदभांड कहते हैं, इनका प्रयोग भी होने लगा था। उनमें भी विविधता पाई गई, अलग अलग तरीके के मिट्टी के बर्तन बने थे। ग्राम समुदाय का प्रारंभ और स्थिर ग्राम्य जीवन का विकास भी नवपाषाण काल में ही प्रारंभ होता है। अर्थात मनुष्य वो अब घर बनाकर एक ही स्थान पर रहता है। पहले तो उसको जहाँ पर ज़्यादा पशु मिलते थे, भाई मैं शिकार करके खा लूँ, तो वो ऐसी जगहों पे रहता था। धीरे धीरे सुधार आया और नवपाषाण काल तक आते आते उसने घर बनाना भी प्रारंभ कर दिया था। इस काल के मानव गोलाकार और आयताकार घरों में रहते थे, जिसे मिट्टी और सरकंडों से बनाया जाता था। बलूचिस्तान के मेहरगढ़ से जो गेहूं, खजूर और कपास की फसलों के साक्ष्य प्राप्त हुए। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं ये साक्ष्य। तो जो प्राचीन काल अर्थात जो प्राग ऐतिहासिक काल है, उससे हमें जो गेहूं, खजूर और कपास की फसलों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और ये कहाँ से प्राप्त हुए हैं? बलूचिस्तान के मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं। यहाँ के लोग मिट्टी के कच्ची ईंटों से बने आयताकार या घरों में रहते थे। तो जो आ, मिट्टी के जो कच, मिट्टी के जो घर बने हैं वो कच्ची ईंटों से बने हुए हैं और इनका आकार कैसा है? आयताकार है। अब देखिएगा, कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं कि सर्वप्रथम जो मनुष्य ने सर्वप्रथम जिस अनाज का प्रयोग किया वो कौन सा अनाज है? जौ। और वह है नवपाषाण काल से। ये नवपाषाण काल से अनाज का प्रयोग प्रारंभ कर देता है मनुष्य और उस अनाज में है जौ। तो मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज जौ था। मानव को पता लग गया कि बीज से वनस्पति बनती है। वह बीज बोने लगा। बीज बोने के साथ साथ उसने सिंचाई करना भी सीखा। वह अनाज के पकने पर उसकी कटाई कर उसका भंडारण करना सीख गया। तो क्या है, जो पूरा पाषाण काल था वहाँ तक ये कोई किसी प्रकार की कृषि नहीं करता है, ना कोई अनाज वगैरह बोता है। क्या करता है, ओनली पशुओं को मार के वही खाता है। उसके बाद मध्य पाषाण काल में कृषि करना थोड़ा थोड़ा सीखता है। अब क्या है कि कृषि पद्धति में सुधार आता है नवपाषाण काल में, ठीक है ना। और क्या है, कृषि के साथ साथ अब वह भंडारण करना भी सीख जाता है, अनाज को वह संग्रह करना भी सीख जाता है। भाई जितना खाया उतना ठीक है, बाकी का वह आगे के लिए रखता भी है। नवपाषाण काल में मनुष्य कृषक और पशुपालक दोनों था, ठीक है ना, किसान और पशुपालक, पशुओं को भी वह पालता पालता था। कई स्थलों पर इस युग के अनाज के दाने मिले हैं। इन दानों से पता लगता है कि उस समय कई फसलें उगाई जाती थी। उत्तर पश्चिम में मेहरगढ़, मेहरगढ़ कहाँ पे है? पाकिस्तान में। गुफ्कराल और बुर्जहोम, ये कहाँ पर है? गुफ्कराल और बुर्जहोम, ये कई बार पूछ लेते हैं परीक्षा में, यह है कश्मीर में। कोल्डीहवा और महागढ़ा, उत्तर प्रदेश में है, चिरांद बिहार में है, हल्लूर और पय्यमपल्ली यह है आंध्र प्रदेश में। यहाँ से क्या प्राप्त हुए हैं? गेहूं, जौ, चावल, ज्वार बाजरा, दलहन, काला चना और हरा चना, ऐसी फसलें उगाने के प्रमाण इन स्थलों से मिले हैं। इस युग में मनुष्य कृषि कार्य के कारण एक स्थान पर स्थायी रूप से रहना शुरू कर देता है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि भाई जो नवपाषाण काल की प्रमुख विशेषता है वो क्या है? मनुष्य है वह अब एक जगह स्थायी रूप से रहना मनुष्य ने प्रारंभ कर दिया था। कहीं कहीं झोपड़ियों और घरों के अवशेष भी मिले हैं। बुर्जहोम में गड्ढे को बन, घर बनाकर रहने के साक्ष्य मिले। ये ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि मनुष्य के जो स्थायी बस्ती के जो साक्ष्य वो कहाँ से मिले हैं, जिसमें मनुष्य वह गड्ढा बना, गड्ढे का घर बनाकर रहना जिसने स्टार्ट करा वो है बुर्जहोम से। ऐसे घर को गर्तवास का नाम दिया गया है। तो ऐसे भी आ सकता है कि भाई गर्तवास वास के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, गर्तवास किसे कहा जाता है। मेहरगढ़ में कई घरों के अवशेष मिले हैं जो चौकोर और आयताकार हैं। नवपाषाण युग में कृषक और पशुपालक एक साथ एक स्थान पर छोटी छोटी बस्तियां बनाकर रहने लगे थे। परिवारों के समूह ने जनजाति को जन्म दिया। जन जनजाति के सदस्यों को आयु, बुद्धिमत्ता और शारीरिक बल के आधार पर कार्य दिया जाता था। ज्येष्ठ और बलशाली पुरुष को जनजाति का सरदार बनाया जाता था। नवपाषाण काल में जनजातियों की अपनी संस्कृति और परंपराएं होती थी। भाषा, संगीत, चित्रकारी आदि से इनकी संस्कृति का ज्ञान होता है। इस काल में लोग जल, सूर्य, आकाश, पृथ्वी, गाय और सर्प की पूजा विशेष रूप से करते थे। इस काल में बने मिट्टी के बर्तन कई स्थलों से प्राप्त हुए हैं। इन बर्तनों पर रंग लगाकर और चित्र बनाकर उन्हें आकर्षक बनाने का प्रयास किया गया है। उत्तर प्रदेश के कोल्डीहवा से 6000 ईसा पूर्व के चावल उत्पादन के साक्ष्य भी हमें प्राप्त हुए हैं। तो प्राचीनतम चावल उत्पादन के प्राचीनतम साक्ष्य वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? कोल्डीहवा से। कोल्डीहवा कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। कश्मीर के बुर्जहोम से गर्तावास, हड्डी के औजार आदि मिले हैं। साथ ही कब्रों में मालिक के शवों के साथ पालतू कुत्तों को भी दफनाया गया है। ऐसे साक्ष्य भी हमें मिले हैं।
बिहार के चिरांद से हड्डी के बने औजार और मुख्य रूप से हिरन के सींगों से बने उपकरण प्राप्त हुए हैं। कुंभकारी का सर्वप्रथम कुंभकारी का सर्वप्रथम प्रमाण है वह नवपाषाण काल से मिला है। बर्तनों में पोलिशदार काला मृदभांड, घूसर मृदभांड और चटाई की छाप वाले मृदभांड भी प्रमुख हैं। कर्नाटक के पिकली हल से राख के ढेर तथा निवास स्थान मिले हैं। यहाँ के निवासी पशुपालक पशुपालन करते थे। और सबसे पहले कुत्तों को पालतू कौन से काल में बनवाया बनाया गया, वह है नवपाषाण काल। अब देखिएगा नवपाषाण काल के प्रमुख स्थल कौन कौन से हैं। सरुतरु और मार्क मार्क डोला यह असम में स्थित है। उतनूर यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। पय्यमपल्ली यह तमिलनाडु में स्थित है। और ब्रह्मगिरी, कोडकल, पिकलीहल, हल्लूर, मस्की, संगेन संगेनलू यह कर्नाटक में स्थित है और मेहरगढ़ पाकिस्तान में स्थित है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने नवपाषाण काल के बारे में पढ़ा है और इस नवपाषाण काल के साथ ही हमारा प्राग ऐतिहासिक काल संपूर्ण होता है। और अब हम आगे आधे ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।